Welcome to step up आइए स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल Discussion में। आज है 26 January 2019। तो सबसे पहले तो आप सभी लोगों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसे कि ये वेल नोन है कि आज से 70 साल पहले जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था वो फोर्स में आया और इंडिया एक रिपब्लिक बन गया। देखिए, ये रिपब्लिक बहुत ज़रूरी था क्योंकि हजारों सालों से, शताब्दियों से, सैकड़ों सालों से इंडिया के जो कॉमन लोग थे उनका ना तो गवर्नमेंट में और ना ही डिसीजन मेकिंग में कोई रोल था। उसके बाद ब्रिटिशर्स यहाँ पर आते हैं, काफ़ी लंबे समय तक वो यहाँ के कल्चर को, यहाँ के सिविलाइजेशन को परसिक्यूट करते हैं। इंडिया के सिविलाइजेशन की काफ़ी अच्छी और पास्ट ग्लोरी रही है। मैं आपको एक हाइपोथेटिकल स्टोरी सुनाता हूँ। एक बार ऐसा हुआ कि दुनिया के सभी देश एक जगह पे इकट्ठा हुए। That was a kind of convention, और उसे टाइम खुद ही प्रिसाइड कर रहा था। टाइम खड़ा था और सभी कंट्रीज वहां पर सामने बैठी हुई थी। तो फ्रांस पूछता है समय से कि समय मैं कितना पुराना हूँ? तो समय बताता है कि हाँ, आप इतने हज़ार साल पुराने हैं या फिर इतने सौ साल पुराने हैं। देन अमेरिका आस्क्स मैं कितना सा, मैं कितने साल पुराना हूँ? तो टाइम रिप्लाई करता है। लेकिन जब इंडिया का समय आता है तो समय इंडिया की ओर देखता है, इंडिया मुस्कुराता है और फिर समय इंडिया से पूछता है कि Lord, how much old I am, मैं कितना पुराना हूँ। कहने का मतलब ये है कि जब दुनिया के अदर कॉन्टिनेंट्स पर जो कंट्रीज थी, वहाँ पे जो रहने वाले लोग थे वो पेड़ों की छालों के कपड़े पहना करते थे, पत्तियों को खाया करते थे और अपने शरीर को नीले रंग से रंगा करते थे। उस समय इंडिया की जो सिविलाइजेशन थी, जो कल्चर था, वो फल फूल रहा था। जहाँ एक ओर मेसोपोटामिया, इजिप्ट और ग्रीक की सिविलाइजेशन कोलैप्स कर गई, वहीं दूसरी ओर इंडिया की सिविलाइजेशन बनी रही, क्योंकि यहाँ की सिविलाइजेशन में एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग थी सिविलाइजेशन के मतलब को लेकर। फिर यूरोपियन कॉन्टिनेंट का एक छोटा सा देश साम्राज्य विस्तार की लालसा में अपने बहुत ही चीप और clever white man's burden theory के साथ भारत में भी आता है। वो भारत के लोगों को सिविलाइज्ड बनाने आए थे, ऐसे लोगों को जिन्होंने दुनिया को सिविलाइजेशन का मतलब बताया। एक्चुअली में उनके डार्क हिडन फेसेस थे जहां पर वो अपनी ग्रीड, अपने इंटरेस्ट को सर्व करना चाहते थे। हमारे नेशनल लीडर्स ने उनका विरोध किया, प्रोटेस्ट किया और हमारी आज़ादी के लिए अपनी जान ही दी, जो आज हम इंजॉय कर रहे हैं। उनका कंट्रीब्यूशन वैसे तो कभी भी नहीं भूला जा सकता, but today is a special occasion to remember them, to salute them, to grant them our gratitude whatever they did for us. Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, Jawaharlal Nehru, Maulana Abul Kalam Azad, Bhagat Singh, Baba Saheb Ambedkar, Sarojini Naidu, Chandrashekhar Azad, ये तो कुछ नाम हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपनी जान को हमारे लिए कुर्बान कर दिया, खुद को आर्टिलरी गन्स के सामने रखा हमारी आज़ादी के लिए, शायद हम उनके नाम भी नहीं जानते। तो ये एक स्पेशल ओकेशन है कि हम उन सभी लोगों को दिल से सैल्यूट करें, उन्हें याद करें। देखिए, आज़ादी पाने के बाद आज हमारे पास बहुत सारी समस्याएँ हैं। Poverty, hunger, terrorism, environmental degradation. हालाँकि इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में समय लगेगा, लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, और वो है erosion of our communal harmony. जो हमारी सांप्रदायिक एकता खतरे में पड़ रही है, उसे बहुत आराम से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ सुलझाया जा सकता है। पार्टीशन के बाद जो लोग भारत में रहे, उन लोगों ने डिसाइड किया कि वो लोग एक साथ हमेशा प्यार से, खुशहाली के साथ रहेंगे, लेकिन कुछ anti social elements disharmony create करने का प्रयास करते रहते हैं। हम सभी लोगों के बीच में एक दीवार खड़ी करने का प्रयास करते रहते हैं। इस दीवार को तोड़ने की ज़रूरत है और इसके लिए हमें उससे ज़्यादा एनर्जी लगानी होगी जिस एनर्जी के साथ इन दीवारों को बनाया जा रहा है। ये पेड़, ये पत्ते, ये शाखें भी परेशान हो जाएँ, अगर परिंदे भी हिंदू और मुसलमान हो जाएँ। न पूछो जमाने को क्या हमारी कहानी है, हमारी पहचान तो सिर्फ ये है कि हम हिंदुस्तानी हैं। तो रिपब्लिक डे के स्पेशल ओकेशन पे कुछ बातें मेरी तरफ से थी। हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज कौन से आर्टिकल्स हैं जो आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। सीबीआई ने अभी आईसीआईसीआई की जो चीफ हैं, इनफैक्ट जो थी चंदा कोचर जी, उनके ऊपर केस फाइल किया है। काम आगे बढ़ेगा, देखते हैं क्या होगा। तो इसमें तो कुछ बहुत ही प्रोडक्टिव चीज़ें निकल के आएंगी, तभी हम इस पर डिस्कशन करेंगे। हाँ, वेनेजुएला में एक क्राइसिस चल रहा है जिसके बारे में हमें जानना चाहिए। तो वेनेजुएला का जो क्राइसिस है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप वेनेजुएला की लोकेशन देखिए मैप में। साउथ अमेरिकन जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पर ये एक कंट्री है वेनेजुएला, नेबरिंग कंट्री कोलंबिया, यहाँ पर ब्राज़ील है, ये गुयाना है, बाकी और भी कंट्रीज़ हैं साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट पे, जैसे कि यहाँ पर पेरू है, that is Chile, Argentina, Uruguay, Paraguay, Brazil तो हमने देख ही लिया, यहाँ पे है, अ, सूरीनाम, ठीक है, फ्रेंच गुयाना। तो ये कंट्रीज़ हैं जिनके बारे में आपने देखा। अभी देखिए वहाँ पर इशू क्या चल रहा है। वहाँ पर इशू ये है कि मादुरो जो वहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं, ऑफिशियली हम बात कर रहे हैं कि मादुरो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, लेकिन अभी कुछ समय पहले दोबारा वहाँ पे इलेक्शंस हुए, 2013 में वो सत्ता में आए थे, अठारह, 2018 में उनका जो टेन्योर था वो खत्म हुआ, फिर से इलेक्शंस हुए, उन्हें फिर से जीत हासिल हुई। वेनेजुएला काफ़ी लंबे समय से इकोनॉमिक क्राइसिस में चल रहा है, वहाँ के लोग भी मादुरो से बहुत खुश नहीं हैं, वो सड़कों पर उतरे, उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया, लेकिन अभी देखिए उनके खिलाफ कुछ आवाज़ें उठ रही थी लोगों के भीतर भी, क्योंकि असंतोष तो लोगों के अंदर है ही। इन बिटवीन जो अपोजिशन लीडर थे गुएडो, उन्होंने अपने आप को इंटरिम प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिया।
कई सारी लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ के साथ साथ अमेरिका, कनाडा और जो उनके अलाइज हैं, उन्होंने इनकी प्रेसिडेंसी को स्वीकार भी कर लिया। हालाँकि अपोजिशन में रसिया, सीरिया या ऐसे कुछ देश हैं जो कि निकोलस मदुरो को अभी भी सपोर्ट कर रहे हैं। अभी आर्मी ने भी उनका साथ देने की घोषणा कर दी है कि वो जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं उनके साथ है और जो गियोडो हैं, अगर वो आकर फिर से वहाँ पर बहाली का प्रयास करते हैं डेमोक्रेसी की तो उन्हें पनिश नहीं किया जाएगा, उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा। तो ये पूरा एक क्राइसिस वेनेजुएला में चल रहा है, जिसके बारे में बेसिक तौर पर जानना हमारे लिए ज़रूरी था। ये आर्टिकल Indian Constitution के बारे में है। Indian Constitution क्या है, क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं और क्या उम्मीद है एक्चुअली में भारतीय संविधान का मतलब क्या है। जब हम कहते हैं कि संविधान खतरे में है तो वास्तव में उसका मतलब क्या होता है, या फिर हम चाहते हैं कि हमें संविधान को बचाना है तो आखिर हम क्या बचाना चाहते हैं। ऐसे कई सारे सवाल यहाँ पर उठाए गए हैं, फिर उनका जवाब दिया गया है, जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर आर्टिकल ये बताता है कि अगर Afghanistan में यूएस वापस लौटता है तो क्या-क्या घटनाएँ घटित हो सकती हैं, क्या सिचुएशंस बन रही हैं, तो हम इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए, ये जो आर्टिकल है वो सबरीमाला इशू के बारे में है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो आर्टिकल है वो ये बताता है कि जो गवर्नमेंट है वो लिबर्टी को इंश्योर नहीं कर रही है। अभी जेएनयू के कुछ स्टूडेंट्स के खिलाफ चार्जशीट को फाइल किया गया, गवर्नमेंट डेरोगेटरी लॉज का इस्तेमाल करती है लोगों को दबाने के लिए। तो यही सारी बातें इस आर्टिकल में की गई हैं। तो चलिए हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। ये बातें हैं पर्सनल गाइडेंस प्रोग्राम के बारे में। आप हमें इस प्रोग्राम के लिए अप्रोच कर सकते हैं, जहां पर आप एक एक्सपीरियंस कोच के सुपरविजन में अपनी तैयारी करते हैं। अभी देखिए, we are making a plan कि ग्रुप तैयार किया जाएगा उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने कम से कम एक बार अटेम्प्ट दिया है और अगर वो 2019 के अटेम्प्ट में जाना चाहते हैं, इसको लेना चाहते हैं, तो उनके लिए एक स्पेशल ग्रुप तैयार किया जाएगा। हालांकि उनका प्रोग्राम एक साल का होगा, बट इंटेंसिफाइड तरीके से जो 2 जून का प्रीलिम्स है उसको टारगेट किया जाएगा। तो उसकी कुछ डिटेल्स मैं आपको और दे दूंगा। जिन्होंने कम से कम एक बार प्रीलिम्स अटेम्प्ट किया होगा ये उनके लिए स्पेसिफाइड होगा, बाकी जो दो बार तीन बार भी दे चुके हैं वो भी आ सकते हैं। तो इसके बारे में और डिटेल्स आपको दे दी जाएंगी। इन बिटवीन अगर आप और डिटेल चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जो यहाँ स्लाइड में आपको नीचे की ओर दिख रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ऐसे राइटिंग में आज हमारे पास क्या है। Somewhere something incredible is waiting to be known. Carl Sagan का एक स्टेटमेंट है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतर इंतजार कर रहा है कि उसे जाना जाए। तो उसे कौन दुनिया के सामने लाता है वो आप भी हो सकते हैं। तो आपको हमेशा spirit of science, spirit of knowledge अपने अंदर रखना चाहिए ताकि आप चीज़ों को समझ सकें, जानने का प्रयास कर सकें। स्टेटमेंट का इस्तेमाल अपनी समझ, अपनी ज़रूरत के हिसाब से करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपना पहला article, after US leaves Kabul. Paper two से टॉपिक को जोड़िए India and its neighbourhood relations वाले टॉपिक से। सबसे पहले लोकेशन देखिए Afghanistan की, ये है Afghanistan, ठीक है। पड़ोसी देशों में यहाँ पर पाकिस्तान है, यहाँ पर इंडिया है। हालांकि इंडिया का जो हिस्सा Afghanistan से जुड़ता है वो आज पाक ने ऑक्यूपाई कर रखा है, पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है। तो यूं तो जो Afghanistan है वो हमारा पड़ोसी देश है, बट अभी डायरेक्टली उसकी बाउंड्री इंडिया के उस हिस्से से नहीं जुड़ती जो अभी इंडिया एडमिनिस्टर कर रहा है। तो जो हिस्सा हमारा Afghanistan के साथ जुड़ता है वो अभी पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है। यहाँ पर ताजिकिस्तान है, that is Uzbekistan, ये है तुर्कमेनिस्तान और यहाँ पर है ईरान, ठीक है। तो ये आसपास के कुछ देश हैं जिनके बारे में हमने मैप में देख लिया, जान लिया।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आर्टिकल में क्या बताया गया है। अमेरिका प्लान कर रहा है कि Afghanistan में से वो अपनी फोर्सेस को वापस लेकर जाएगा, क्योंकि Afghanistan में यूएस की फोर्सेस को डिप्लॉय करना उसके लिए काफ़ी महंगा है और अगर वो ऐसा करते हैं तो वो 43 बिलियन डॉलर हर साल बचा लेंगे। पाकिस्तान इसके बाद काफ़ी डरा हुआ है, क्योंकि अगर अमेरिका वापस जाता है तो Afghanistan में सिचुएशंस ख़राब होंगी, जिसका नुकसान डेफिनेटली पाकिस्तान को भी होगा। अफगान तालिबान दिन ब दिन जीतता चला जा रहा है, जिसका आधे से ज़्यादा देश के हिस्से पर कब्जा है और अभी उसकी निगाह दो लाख पचास हज़ार स्ट्रॉन्ग अफगान आर्मी पर है, जो कि अगर Afghanistan में तालिबान सत्ता में आता है तो फिर ये जो स्ट्रॉन्ग आर्मी है ये उसके अंडर में होगी। तो वो लगातार इसके लिए प्रयासरत हैं। इंडिया की भी Afghanistan में प्रेजेंस है। इंडिया ने एक गेम चेंजिंग चाबहार पोर्ट को ईरान में डेवलप किया है, जिसके बाद अब हम Afghanistan से जुड़ गए हैं, क्योंकि इसके लिए हमें अगर लैंड रूट से जाना है तो पाकिस्तान की मदद लेनी पड़ती है और पाकिस्तान कभी मदद करने को राज़ी था नहीं। तो फिर हमने एक नया रास्ता अपनाया है, मतलब एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग की होल्डर इंडिया भी है Afghanistan में। तीन साउथ एशियन जो सार्क के तीन मेंबर्स हैं, Afghanistan, पाकिस्तान और इंडिया, ये चाहते तो आपस में कोऑपरेट करके जो सिचुएशन थी Afghanistan में उसको बेहतर कर सकते थे, लेकिन इन्होंने कोऑपरेट करने के बजाय आपस में डिसएग्रीमेंट्स को बढ़ावा दिया, लड़ाइयाँ रखी बीच में। इसी वजह से सिचुएशन आज Afghanistan में बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तालिबान के पास लड़ाके हैं जो कि मिडिल ईस्ट से भी हैं, सेंट्रल एशिया से भी हैं, I S I S, Daesh से, अलकायदा से, जो कि अभी भी ऑपरेशनल हैं और ये खतरा पैदा करके रखे हुए हैं इन सार्क की कंट्रीज़ को, including Pakistan and India. China एक अगला बड़ा इकोनॉमिक की होल्डर है Afghanistan में इंडिया के बाद। टर्की ने भी अपनी निगाह लगा रखी है कि उसे भी एक इंपॉर्टेंट की रोल प्ले करना पड़ सकता है अपने लोगों के इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर टर्कमैन या टर्किक कम्युनिटी के कई सारे लोग हैं जिनके लीडर राशिद दोस्तुन वहाँ के वाइस प्रेसिडेंट भी थे Afghanistan के और अफगान आर्मी के चीफ भी थे, तो उनका भी एक बड़ा स्टेक है, तो वो भी चाहेंगे कि वो एक की रोल प्ले करें Afghanistan में। जो रेबेलियस पाकिस्तानी तालिबान है, safely located in north western Afghanistan, जिसने अपना गढ़ बना के रखा हुआ है नॉर्थ वेस्टर्न Afghanistan में, has hurt Pakistan as no one else in Afghanistan. उसने Afghanistan में अपनी पैठ बनाकर पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचाया, शायद ही Afghanistan से कोई इससे बड़ा नुकसान उसे पहुंचाया जा सकेगा। 16 दिसंबर को 2014 में छह गनमैन अटैक करते हैं आर्मी पब्लिक स्कूल पर पेशावर में और 132 मासूम बच्चों को मार दिया जाता है। This was a final trauma that change the thinking of the Pakistani army. ये एक बहुत ही बड़ा ट्रॉमा था जिसने पाकिस्तान की आर्मी का सोचने का नजरिया बदल दिया and forced it to question why Afghan Taliban were allowing the Pakistani killers to live on their territory. अब उनके सामने एक सवाल था कि आखिर अफगान तालिबान क्यों अलाउ करता है ऐसे लोगों को जिन्होंने पाकिस्तान के मासूम बच्चों को मारा। Pakistan no longer viewed Afghanistan as its strategic depth against India. अब पाकिस्तान के लिए Afghanistan को स्ट्रेटेजिकली इंडिया के अगेंस्ट खड़ा करना बहुत महत्वपूर्ण नहीं रह गया था।
देखिए, तालिबान के साथ कोई भी कम्युनिकेट नहीं करना चाहता, ये सच्चाई है। अमेरिका ने भी ऐसा प्रयास नहीं किया, जबकि तालिबान ने अमेरिका के सबसे बड़े दुश्मन सोवियत यूनियन की आर्मी को खदेड़ दिया था। नुकसान भी हुआ, नाइन अपॉन इलेवन का अटैक यूएसए में। Pakistan thought they could get anything done in Afghanistan, लेकिन पाकिस्तान को ऐसा नहीं लगा। अमेरिका ने भी उनके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश नहीं की, लेकिन पाकिस्तान को ऐसा लगता था कि हक्कानी नेटवर्क का इस्तेमाल करके वो जो चाहेंगे वो Afghanistan से ले सकते हैं। उन्हें ये नहीं पता था, उन्हें ये नहीं समझते कि हक्कानी नेटवर्क के अपने खुद के प्लान हैं, जो बाद में उन्हें समझ में आ भी गया। It is true that most Afghan will accept the return of the Taliban. ये सच्चाई है कि ज़्यादातर जो अफगान कम्युनिटी के लोग हैं वो तालिबान के रिटर्न को एक्सेप्ट कर लेंगे। जबकि ऐसा हुआ था कि जो जब तालिबान हाईलाइट होना शुरू होता है तो जो सभी अदर अफगान ग्रुप थे उन्होंने खुद को अंडरग्राउंड करना शुरू कर दिया था। और सभी चाहेंगे कि जो लिबरल ऑर्डर अमेरिका के अंडर में लिखा गया कॉन्स्टिट्यूशन वहां पर स्टैब्लिश कर रहा है उसे उठाकर उखाड़ कर फेंक दिया जाए, जो अमेरिका के पैसे से बनाया गया है। लेकिन अगर उन्हें मौका मिले देश छोड़ने का तो तालिबान के सत्ता में आने से पहले ही वहां से Afghanistan को छोड़कर चले जाएंगे, क्योंकि तालिबान ने काफ़ी लंबे समय से उन्हें दबाकर रखा हुआ है, वो अंडरग्राउंड है क्योंकि वो अपना डोमिनेंस बनाकर रखे हुए हैं। इसके बाद अगर Afghanistan में फिर से इस्लाम रिटर्न होता है, वापस आता है, तो ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री के लिए जो कि काफ़ी लंबे समय से वॉर में फंसा हुआ है, बहुत ही खतरनाक होगा, क्योंकि वहां पर वो एक वाटर स्ट्रेस नेशन है, पानी की कमी है, एक ऐसी कंट्री है जहां पर लोगों के पास खाने को भी बहुत अच्छी उपलब्धता नहीं है। Afghanistan is on brink of food and water crisis, वहां पर फूड और वाटर क्राइसिस होने की संभावनाएं हमेशा बनी रहती हैं। यहां पर देखिए सार्क जो कि इनएक्टिव पड़ा हुआ है, इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो एक अभी डिसएग्रीमेंट है ऑन that issue, तो यहाँ पे इसे रिवाइव करके जो तीन मेंबर्स हैं वो यहाँ पर सिचुएशन को इंप्रूव करने का प्रयास कर सकते हैं। अशरफ गनी की जो सरकार है वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी अगर अमेरिकन फंडेड अफगान आर्मी फिर से अगर अमेरिका पीछे हटता है और अमेरिका का बैकअप हटता है तो अशरफ गनी बैकअप नहीं ले पाएंगे, काउंटर नहीं कर पाएंगे तालिबान को। इस स्थिति में वो डेफिनेटली तालिबान के साथ तालिबान को ज्वाइन कर लेंगे या उनके साथ एक बहुत ही माइल्ड समझौता कर लेंगे। That's why the Taliban are refusing to even recognise the Kabul government. और यही कारण है कि जो तालिबान है वो Afghanistan की सरकार को रिकॉग्नाइज भी नहीं कर रहा है। Afghan army is low hanging fruit. Afghanistan की जो आर्मी है, आर्मी है वो बहुत ही नीचे लटकता हुआ एक फल है जिसे कोई भी तोड़ सकता है, और that will enlarge their capacity to challenge both Pakistan and India. और अगर ये आर्मी तालिबान के हाथ में जाती है, जैसा कि अगर वो सत्ता में जाएंगे तो डेफिनेटली फिर वो आर्मी भी उनके अंडर में होगी, तो ये पाकिस्तान और इंडिया को चैलेंज करने के लिए एक बहुत बड़ी कैपेसिटी क्रिएट कर देगी।
कंक्लूजन में क्या बोला गया है? It is difficult to diagnose the state of mind of decision maker in Pakistan. Pakistan में जो डिसीजन मेकर्स हैं वो क्या सोच रहे हैं, इसे डायग्नोज करना तो काफ़ी मुश्किल होगा। But their decision to turn to India and offer talk and trade, लेकिन उन्होंने जो एक पॉजिटिव अप्रोच अपनाया कि वो भारत से बातचीत करना चाहते हैं और ट्रेड करना चाहते हैं, ये एक पॉसिबिलिटी क्रिएट करता है कि हाँ चीज़ों को नॉर्मल किया जा सकता है और अगर ऐसा किया जा सका तो Afghanistan के क्राइसिस को भी डील किया जा सकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। अब आइए देखते हैं अगला आर्टिकल, अ लवर्स क्वारल, पेपर टू से टॉपिक को जोड़िए Indian Constitution वाले सेक्शन से। आइए बात करते हैं। देखिए, constitutional founding in grand terms, जो हमारा संविधान है उसे किस तरीके से डिफाइन किया जाए, ये एक महत्वपूर्ण बात होगी। क्या हमारा संविधान एक शुरुआत देता है? क्या ये इंडिया के लोगों को एक नई पहचान देता है? या फिर ये न्याय के एक नए क्षितिज को, एक नए हॉरिजन को क्रिएट करता है? देखिए, जितने प्रोफेशनल्स हैं उनका संविधान को समझने का अपना अपना तरीका है। जो फिलोसोफर्स हैं वो संविधान को एक बहुत ही पवित्र फर्स्ट प्रिंसिपल के रूप में देखते हैं। पॉलिटिशियंस इसे बहुत ही अव्यवस्थित पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज मानते हैं, जबकि इकोनॉमिस्ट संविधान की इनएफिशिएंसी को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर करते हैं। वहीं लॉयर्स उसे कुछ ऐसी चीज के रूप में देखते हैं जो कि सनकी जजेस को कन्विंस कर सकता है। We speak of the constitution if it were a thing. हम संविधान के बारे में ऐसे बात करते हैं जैसे कि ये कोई एक चीज हो जो कि सेल्फ एविडेंट ट्रुथ हो, या फिर कोई ऐसा रिसोर्स जो सभी डिस्प्यूट्स को खत्म कर सकता है। देखिए, we often appeal to the people in underwriting the authority of the constitution. ऐसा माना जाता है कि संविधान को we the people of India ने लिखा है। आफ्टर ऑल इसे हमारे नाम से ही लागू किया गया है। लेकिन समस्या की बात यह है कि आखिर ये लोग हैं कौन? जिन we the people of India की हम बात करते हैं, आखिर वो we the people of India हैं कौन? The abstract sovereign invokes as authors of the constitution, क्या इसका मतलब उन लोगों से है जिन्होंने संविधान को लिखा, या इसका मतलब उन लोगों से है जिन्हें ये संविधान रेगुलेट करता है, या फिर ये किसी एक व्यक्ति की बात करता है बजाय इसके कि ये कुछ ग्रुप्स की बात करे। समटाइम्स कई बार तो हम इस मुद्दे पर भी झगड़ लेते हैं कि आखिर इस we the people of India में कौन लोग आते हैं और कौन लोग नहीं आते हैं। इसके अलावा कुछ और भी बहुत महत्वपूर्ण सवाल हैं जो हमारे संविधान के संबंध में अक्सर उठते रहते हैं। Is the constitution a charter of liberty? क्या हमारा संविधान आजादी का एक चार्टर है जो हर व्यक्ति को आजादी देता है? और does it give a much licence to regulate liberty? या फिर ये लिबर्टी को रेगुलेट करने का एक मौका देता है पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के नाम पर?
क्या ये रेडिकल इक्वलिटी को स्टैब्लिश करने का प्रयास करता है या फिर एक ऐसी इक्वलिटी को स्टैब्लिश करने का प्रयास करता है जहाँ पर हर व्यक्ति की उन्नति हो सके, हर व्यक्ति आगे बढ़ सके? ये प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करता है या फिर उसे थ्रेट पहुंचाता है? और अगर ये प्रोटेक्ट करता है तो किसकी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करता है? क्या ये राज्य की शक्ति को लिमिट करता है या फिर उन्हें अनचेक्ड लाइसेंस दे सकता है, दे देता है कि वो जैसे चाहें अपने अधिकारों का, अपने पावर्स का इस्तेमाल करें? ये सोसाइटी की एक रैशनल इमेज को क्रिएट करने का प्रयास करता है या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर्म्स के बेसिस पर एक प्लूरलिस्टिक विजन को तैयार करता है कि राज्य के पास तो अधिकार है, लेकिन समाज में कई और, और ऐसे समूह हैं जिनको अधिकार है कि वो अपने अपने ओपिनियन को रख सकें। प्लूरलिज्म एक कॉन्सेप्ट है जहाँ पर प्लूरल का मतलब होता है एक से अधिक। तो प्लूरलिज्म एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो ये स्वीकार करता है कि एक समाज में कई सारी संस्थाएँ होती हैं, कई सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं। राज्य व्यक्ति की हर जरूरत को पूरा नहीं कर सकता। जैसे एक व्यक्ति की राजनीतिक आवश्यकताएँ, पॉलिटिकल नीड्स स्टेट कंप्लीट करता है, पूरी करता है, वैसे ही उसकी इकोनॉमिक नीड्स को इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस पूरा करते हैं, रिलीजियस नीड्स को रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस पूरा करते हैं। तो एक से अधिक संस्थाएँ होती हैं जो व्यक्ति के जरूरतों को पूरा करती हैं, तो इसे प्लूरलिस्टिक विजन कहा जाता है। तो आखिर ये संविधान क्या क्रिएट करता है? ये सोसाइटी को एक रैशनल इमेज देता है या फिर प्लूरलिज्म के कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट करता है? Does it give religion too much space और does it marginalise it too much? Religion को ज्यादा जगह देता है या फिर उसे सिकोड़ देता है? ये इंडिविजुअल फ्रीडम को ज्यादा तवज्जो देता है या फिर ये कंपलसरी आइडेंटिटी को इन्फोर्स करने की कोशिश करता है? सेपरेशन ऑफ पावर के बारे में संविधान के क्या डायरेक्शंस हैं, इस पर भी क्वेश्चंस रेज किए जाते हैं। ये ऐसा प्रयास करता है कि हर विंग अपने अपने एरिया में रह के काम करे या फिर जुडिशरी को इतने ज्यादा अधिकार दे देता है कि वो दो विंग्स को ओवरलैप कर सकते हैं। ये इंडिया की फेडरल डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करता है या फिर पावर्स को सेंट्रलाइज करता है। ऐसे कई सारे सवाल हमारे संविधान को लेकर उठाए जाते हैं, जैसे कि माइनॉरिटी राइट्स को प्रोटेक्ट करता है या फिर उनके डिस्क्रिमिनेशन का रास्ता तैयार कर देता है। सेक्युलरिज्म को ये मेंटेन करता है या फिर सेक्युलरिज्म को पीछे ढकेला जा सके उसके लिए रास्ता तैयार करता है। संविधान में जो एक कॉन्सेप्ट है बेसिक स्ट्रक्चर का, आखिर ये है क्या? ये जो बेसिक स्ट्रक्चर है इसका उद्देश्य क्या है? क्या ये डेमोक्रेसी का एक सब्सटेंस है? क्या डेमोक्रेसी एक बेसिक स्ट्रक्चर है या ये पार्लियामेंट्री फॉर्म है हमारी सरकार जिसके आधार पर चलती है? तो ऐसे कई सारे डिबेट्स हैं, सवाल हैं जो हमारे संविधान के संबंध में उठाए जाते हैं।
ये तो रही बात संविधान के बारे में। कुछ और बातें हैं जो संविधान के इतर, कुछ और सवाल हैं जो संविधान के इतर पूछे जाते हैं। Does this constitution meet Indian society at least half way? क्या जो ये संविधान है वो हमारे समाज की आधी जरूरतों को भी पूरा कर पाता है? क्या जो संविधान बनाया गया उसको बहुत पहले डेवलप कर लिया गया या फिर हम उसे मीट ही नहीं कर पाते? Who makes the constitution? आखिर संविधान किस तरीके से लोगों का निर्माण करता है? Constitution that is imagined by marginalised group. क्या संविधान ऐसा संविधान है जिसकी कल्पना समाज के मार्जिनलाइज्ड ग्रुप ने की थी कि यह संविधान उनको मुक्ति दिलाएगा, उनके इमेंसिपेशन का रास्ता साफ करेगा? या फिर ये एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन है जिसकी कल्पना समाज के प्रिविलेज्ड क्लास ने की थी? When about those, what about those dark spaces of conflict and violence? जो समाज में अभी भी कॉन्फ्लिक्ट और वायलेंस चल रहा है उसके बारे में क्या कहना है, जहां पर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, संविधानवाद टूटता हुआ नजर आता है। संविधानवाद का मतलब होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में रूल्स एंड रेगुलेशंस तो हो, सरकार को लिमिटेड पावर दी जाती है। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब लिमिटेड पावर है, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के लिमिटेड पावर से है, ठीक है। व्हाट अबाउट कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशंस? कई बार संविधान को बचाने के नाम पे संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन कर दिया जाता है, उस बारे में आपकी क्या राय होगी? Constitution are mean to usher into the future. अब देखिए कुछ बातें बताई गई हैं, ऐसे तो कई सारे सवाल पूछे गए और उसके बाद एक महत्वपूर्ण बात यहां पे बताई गई कि वास्तव में संविधान क्या है। संविधान हमारी भविष्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए बनाया गया था, ना कि इसलिए कि हम पास्ट में अटक जाएं, जैसा कि अरविंदो घोष जी ने कहा था। But many would argue that modernity forms of ancestors worship. We feel bound by decision taken in the past. लेकिन कई बार हम पास्ट में लिए गए डिसीजन से खुद को बांध लेते हैं और हम उसे मैथोलोजाइज कर लेते हैं और खुद ही उस ट्रैप में फंस जाते हैं। जब भी हम समाज की किसी एविल को दूर करने की कोशिश करते हैं तो फिर बात ये चलती है कि ये तो इतने समय से चली आ रही है, ये गलत कैसे है, या इसके पहले हमने इसे सही ठहराया था तो आज हम इसे गलत कैसे करें। हमें भविष्य को देखने की आवश्यकता है, ये भविष्य के हिसाब से गलत है अथवा सही है। जब भी हम किसी चीज को, किसी चीज को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहते हैं तो आखिर हमारा मतलब क्या होता है? The implicit claim is that if something has to carry normative authority, it must be constitutional. हम हमेशा ये सोचते हैं कि अगर हम किसी नॉर्मेटिव अथॉरिटी के हिसाब से नॉर्म्स यानी कि रेगुलेशंस, जो परंपराएं चली आ रही हैं, नैतिक बातों के आधार पर किसी अथॉरिटी को अगर हम मेंटेन करना चाहते हैं तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल होना चाहिए। अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनल न-, नहीं है तो हम किसी बहुत ही बेसिक सी मोरल बात को भी अस्वीकार कर देते हैं। Even the change in constitution must be contained within it to carry any authority.
जब हम संविधान में परिवर्तन का भी प्रयास करते हैं तो यही बात कही जाती है कि वो भी एक अथॉरिटी के अंतर्गत ही किया जाना चाहिए। अगर कोई चीज़ गलत है तो उसमें परिवर्तन आवश्यक है। वो हमारे नॉर्म्स को वायलेट करता है अथवा नहीं करता है, हमें इस बात की चिंता नहीं करनी चाहिए। The constitutional project is not to leap of faith in a thing called the constitution. जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो हमारा अर्थ एक किताब से नहीं है जहाँ पर कुछ चीज़ों को लिखा गया है। इसका मतलब यह है कि हम एक दूसरे में कितना भरोसा रखते हैं। वो कॉन्स्टिट्यूशन नाम की किताब एक भरोसा देती है जो हम एक दूसरे के अंदर ढूँढने का प्रयास करते हैं। और इसकी जो कंट्रोवर्सीज हैं, जो संविधान के बारे में कई सारे सवाल हैं जिनके बारे में अभी हमने चर्चा की, कितनी सारी कंट्रोवर्सीज हैं संविधान को लेकर, इन कंट्रोवर्सीज को ये कॉन्स्टिट्यूशनल टेक्स्ट सही नहीं कर सकता। इन कंट्रोवर्सीज को केवल म्यूचुअल कंसेंसस के जरिए ही दूर किया जा सकता है। जब हम कहते हैं कि संविधान खतरे में है तो इसका मतलब ये नहीं कि संविधान में लिखी गई बातों का वायलेशन हो रहा है जिसे उन लोगों ने लिखा जो अब नहीं रहे। इसका वास्तव में मतलब यह होता है कि जो प्रेम इस संविधान ने हम लोगों के बीच में क्रिएट किया है वो खतरे में है। हम उस किताब के रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात नहीं करते, हम उस बॉन्डिंग की बात करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन नाम की उस किताब ने क्रिएट किया है। संविधान को बचाने का मतलब एक टेक्स्ट को बचाने से नहीं है, बल्कि उस कमिटमेंट को बचाने से है जो हमने एक दूसरे से किए थे कि हम आगे हमेशा मिलजुल कर हार्मनी के साथ रहेंगे। तो ये पूरा आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो हमने डिस्कस किया। एक क्वेश्चन interview के बारे में है, आप बताइए कि रिपब्लिक डे का क्या सिग्निफिकेंस है। आज क्वेश्चन आज ही के दिन पर रखते हैं, सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यहाँ पर हमारा डिस्कशन समाप्त होता है। Thank you very much.